नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका मेरे चैनल नेगी की सहर पे तो दोस्तों आज हम आहां रखे हैं डीसी के ग्राउंड में जो कोवा वाला धरहदून में पड़ता है और आज यहां पर आर्टिस्ट और मर्चे नेवी का मैच है तो देखिया आप ग्राउंड मेरे प और जो कि मुंबे में रहते हैं और काभी अच्छा खेलते हैं मुंबई इसे बुलाया गया है स्पेशल प्राइस में और इनका सेलेक्शन अभी IPL में भी होने वाला है बस कुछ और मैच इसकी बारी है एक्सेप्ट निक्या कॉंट्रेक्ट और यह साश्वत भाई हमारे श यह लिए ग्राउंड है यहां पर काभी बड़े-बड़े मैचेस भी होते हैं अब यह हमारे प्लेयर्स यहां पर बैठे हैं और कोई यहां पर कैमेरा की सेटिंग करता हुआ और कोई कॉमेंट्री वस्ता करता हुआ और लोग यहां पर दीरे देने आना शुरू हो चुके हैं यह मेरे भावेश भाई और अभी मन्यू भाई जो की कैमरे पर हैं यहां रिश्यव भाई जोन्होंने लास्ट नाल को सेंचुरी मनाई थी यह हमारा ड्रेसिंग रूम और यहां भी किट्स वगएरा सबके पैक्ट हैं और सब कुछ व्यूसते हैं यहां पर काभी खूबसूरत यह ग्राउंड है और यह कॉमेंट्री का सिस्टम यहां से देखिए आप ग्राउंड को कितना प्यारा ग्राउंड है तो दोस्तों अभी आपको मैज की कुछ जल्कियां दिखाते हैं कुछ देर में मैज दस शुरू होने वाला है अभी 10 या 20 मोट मैज अभी शुरू हो जाएगा तो आपको दिखाते मैज की कुछ जल्कियां तो दोस्तों अभी मैज से पहले हम नाश्टा कर रहे हैं और शाय मेटार दुनिया करें दूस्त कहां सब्सक्राइब कर दोस्तों अभी तक हमें पता था कि रभी भाई हमारी मुंबाई से हैं अभी पता चला कि हम दुनों सगे रिस्थदार हैं यह बहल चोड़ी से तो दगड़ेओं अभी रेडी हो चुके हैं मैच बस की बाली के लिए हम धाल करने के लिए यह लाइव स्ट्राइब कंगें आर यूट्यूब पर चलाता सिद्धे यूट्यूबर जाएगा ना यह नहीं हुधा अच्च तो पिछला मैच हमने बहुत कम्विंसिंग भी जीता ठीक है उस इनिंग में क्या हुआ था फिर्स्ट इनिंग में हम पीछे हो गए थे हमने फाइट नहीं छोड़ी ठीक है कभी भी यह मत्छो सोचना कि हम पीछे हैं जो बैट्स्पन या बोलर लगा है वो लगके करेगा ठीक है सिंगल डबल भी इंपोर्टेंट है ठीक है सिक्सेज भी इंपोर्टेंट है टीम के लिए खेलेंगे सारे पहला हमारा क्या जीतना मैच अब शुरू होने वाला है और अभी हम अपनी फिलिंग से जाएंगे हमारे पहली फिलिंग आई है दो मैचेस होंगे आंस के दिन में जो की बीज भी सोबर के होंगे 2020 मैच है दो तो देखते हैं क्या ध्याडफेड करते हैं हम तो चलिए मिलते आपसे बीज बीच में आपको जल्किया दिखाते रहेंगी जीतना ब्रो जीतना ब्रो तो गाईज अभी हो चुका है एट्डिंग्स बेक और 80 हो गया अब 15 और मे बैटिंग आईगी तो देखते हैं हम कितना स्कोर चेज कर पाते हैं और यह रोग कितना बना बाता हैं तो मिलते आपसे आपसे आप बीस ओबरों में हमारी विवक्षिक कीम का स्कोर हुए 170 और हमें बनाने 171 तो देखते हैं आगे क्या होता हमारे बैट्समें पैड़ अब यूपी नहीं पूरे देश में मशूर है दूसरे बारी की पहली बॉल शुरू हो चुकी है और पहली गेड और बहुत सुन्दर अंदर की तरफ आई पर बैट्समें भी बहुत तगड़े डेविड भून की लीग में वाने जाते हैं आकाश बादवाच दूसरी ओवर से अभी मन्यों कट है दोनों बहुत सुर्जे वे बैट्समें और यह दूसरी गेर पहले ओवर की और यह डाउन दे लेग साइट अधास वेल बोल्ड वेल प्लाइट अच्छों अभी हमारा स्कॉर हो चुका है तीस रन बिना किसे विकेट के नुक्सान पे और अभी बहुत बड़ी आगाश भाई मज़ा आगया तो दोस्तों अभी हमारा स्कॉर्ज होगा है वो अभी 72 पे तीन विकेट हमारे गिर चुके हैं अभी मैं लैगम बैरिंग के लिए जा रहा हूं और यह शैश्वत भाई जो बैटिंग के लिए जाएंगे हाँ हमारा स्कॉर हुआ है 77 रन पर दो विकेट और यह अभी हमारे नए बल्लेवाज मैं लैगम पैर बनाओ हूँ फिलाल और काभी एच्छी बाल और यह एक और विकेट हमारा गिर चुका है भावे श्रावाद यहां बैटिंग पे काभी खबू बले बाज़े हमारी टीम के इन पर काभी दरोमदार है हमारी टीम का यह हमें जीत के पार ले जाएंगे यह देखे पिछ का जाईजा ओंस गिरी थी सुबह बहुत जादा अभी तो काभी सुखी है काभी ड्राई पीच हो चुकी है गाइज यह हमारी विपकसी टीम जो काभी खुश हो रही है तो दोस्तों अभी हमारा स्कूर हो चुका है सेवन्टी एट रन पर दूव विकेट और एक विकेट हमारा भी अभी जा चुका है अभी क्रीज पे हैं बाविश भाई तो देखते हैं हमारी टीम जीत के पार को मैच होगा इसके बाद शयाद मेरी बैटिंग है तो आप मेरी बैटिंग देख पाएंगे या नहीं देख पाएंगे आप इस मैच का लाइब स्ट्रिमिंग भी देख सकते हैं क्रिक हीरोस के यूट्यूब चैनल पर वहाँ पर आपको मिल जाएगा और शाष्वत जे पं अभी हमें रण चाहिए 60 रण 29 गेंदों पर शाष्वत जे पंडित भी बैटिंग कर रहे हैं और मैच का महल काफी गर्मा गर्मी का हो गया है तो देखिए आप दो अपर में 36 रण चाहिए तो देखिए होता है क्या और उचाल दिये अगेंद उपर किछा दिये और फिल्डर गेंद के नीचे और यह ओफ साइट में चारण इन लास हम यह वाला मैच हार चुके हैं अभी दूसरा मैच शुरू होगा 10 मिनिट में यह फिर आदे घंटे बाद लंच के बाद हमारा दूसरा मैच शुरू होगा टीट्वूंटी का अच्छी बल्लेवाजी की बठखरी गेंदों में घपरूल कर गए और बैटिंग ना मिलने का दर्फ लगता अगली इनिंग में तो बैटिंग आगी मनीश तरीट है अच्छा मैच और हमारे कप्तान अभी मनीश यहां पर क्या बात है बहुत शिवल्ले बाजी और यहां पर हमारे बेटिक का पादकॉन दोस्तों भी हमारा हुआ रहा रहा है यहां पर लंच टाइम राजमा चावल हमारे हातों में हमारा मैच वा पंजाब निवर्टी से नि और मेरी गल्फरंटी उस था है कॉलेज में उससे मुझे बदा दिन में मिलेंगा मैंने का यहां चल मैच मेरा शाम को आउंगा मेरा रात हो जाएगी और हम एक घंचे में वापिस कॉलेज है बेट सुन हमारे चार बॉल में चार विकित हमारे टोटल बीस राज था तीन वर तो दोस्तों यह दूसरे में इसका भी एंडिंग अभी मैंने बैटिंग कर लिए मैं ज्यादा कुछ कर नी पाया मैं बस एक रन बनाके आउट हो गया इसके बाद बैटिंग करने के लिए आएंगी शाष्वत भाई तो हाड लग मेरा फिर से आच मात रेक रन बनाके आउट और एक आप यह अच्छी शॉट कबर ट्राइप में और यह बॉंटरी लाइन के पार तो यहां ध्यार बढ़ करने वाले हो हैं आराम जबाजा ना है चला तो दगणयों हो चुकी है मैस कि समापती और काफी दुखत अंत रहा हमारे लिए हम दोर्म में चार चुके हैं बट हाट लग कोई नहीं अब नेक्स टाइम फिर से आएंगे देखतें की आगे होता है क्या और यह भवी जी हमारी देखिए जो सेचुरी मारतों की शग किजिए नगी की सहर को और जल्दी आपके लिए हम नए आने से मज़ेदर ब्लॉक लेकर फिर से आएंगे तो चलिए मिलते आप से